यूपी एसी का जो एक्जाम में वो पॉस्पोन हो चुगा है 10 अक्तूबर 2021 को अभी यह डेट दी है तिल फर्दर नोटीज फाइन तो गाइस चलो हम अपनी जो हम पीति सिस्टिवाइब कल्चर की में जीन कर रहे थे उसको हम कॉंटिन्यू करते हैं बागे अगर आपको अपने लाइफ को अच्छे से जी सकें आपको पता ना जी मध्या प्रदेश का जो बारवानी एक एस्परेशनल डिस्टिक्ट है क्योंकि यहां पे पूर सोच्यो एकनोमिक कंडिशन है लोगों की इसके लावा बारवानी में कोई भी ट्रेडिशनल क्राफ्ट नहीं है जाइवर जो इसके आसपर जो डिस्टिक्ट है जैसे खड़े गाउन धार जहां पे जो ट्राइबल आर्टिसन्स हैं वो बाग प्रिंटिंग में एंगेज़ हैं और या त्रेडिशनल वीविंग ऑफ टेक्स्टाइल में क्या हैं एंगेज़ है किस स्टाइल में इस प्रेंटिंग में हम क्या करते हैं एक कोटन या सिल्क क्लोथ में हम क्या करते हैं फिर हम क्या करते हैं कुछ को रोडिट आईरन फिलिंग्स का ट्रीटमेंट करते हैं एलम या अजिक मतब कि देखो आपको पता है आईरन जो लोहा होता है उससे हमें रेड करन मिलता है तो ह करते हैं सब्जेक्ट ट्रीट्मेंट और ब्लेंट तो भी रीटेटिंग तो यह पूरी हो जा जा है तो जो फ्रींट्टिंग फेबरिक आपकेर यह कुर्ट है जो गालब और उसके बाद हम उस पर्टिकुलर कोटन या जो सिल्क कपड़ा है उसको हम सन में ड्राइ करते हैं इसमें प्लोरल कंपोजिशन करते हैं वेजिटेबल कलर से उस करते हैं रेड या ब्लैक कलर के ओवर दा वाइट बेक्राउंट ब्राइक प्रिंटिंटिंग को जी इंटिकेशन का टैग भी मिल चुका है 2008 में अब आप देख सकते हो यह महेश्वारी फैब्रिक है और चंडेरी फैब्रिक है अपने इस तरह की साड वर से आये जो नर्मदा के बैंक्स पे लोकेटिट है खड़े गाउन डिस्टिक्ट ऑफ मध्या प्रदेश में फाइन इसके लावा जो ग्रेंडूर है ऑफ दा फोर्स इन दा मध्या प्रदेश एंड देजाइंस प्लेड इंपोर्टेंट रोल इन इंस्पारिनिंग दा ट अधियोर है मतलब कि जो उनका आर्किटेक्टिर है मज समझ रोर किस तरह का प्लेस के डिजाइन है उससे का फी इंस्पार हो रहा है इसके लाव कुछ इंपोर्टेंट जो इसमें पैटरन जैस्मीन पैटरन चमेली हो गया ब्रिक पैटरन इंट हो गया डाइमेंड पैटरन उनकी जो रोयल फैमिली की भूमें थी वह पहनती थी और माना जाता है इसको राणी अही या वाई होलकार के द्वारक खुद ही क्रियेट किया गया था तो कि इसके बार में आपको पतो नहीं है और आई थिंक मैंने आपको लास्ट इर भी इसके बार में पढ़ा जारी में ट्रेडिशनल एतनिक फैबरिक है यह भी लाइट वेट होता है शियर टेक्स्टर होता है और काफी जाधा लग्जीरियस फील होता है इसको प्रोड्यूस किया जाता है सिलक में फिल्क को सिलके गोल्डन जारी में ट्रेडिशनल गोल्ड कोटन यान में जिसकी वज़से जो जो चंदेरी सिल्क है वह माना जाते हैं तो सींदिया डेनेस्टी थी उनकी रोयल फ्यामिली की द्वारा पैटरनाइस के दाता था या फिर वहां पर पहना जाता था अब हम जड़ा देख लेते हैं थोड़ा सा जो रिलेटिड इंफोर्मेशन है जैसे गोर्वाई वेविंग की जो मेली तमील नादू के कांची पूरम में क्या किया जाता है इस टेकनिक में हम क्या करते हैं साडी का एक तो बोड़ी होती है को बोडर होता है तो साडी की जो बोड़ी है उसको हम अलग से सिलते हैं और जब दोनों को सिल लेते हैं उसके बाद दोनों को इंटरलोग कर त्राइबर कोपरेटिव मार्केटिंग डेवलप्मेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया इसको 1987 में इसके अंडर मल्टिस्टेट कोपरेटिव सोसाइटिक 1984 पे गवर्मेंट ऑफ इंडिया एज नेशनल लेवर कोपरेटिव बोड है यह मिनिस्ट्री ओफ ट्राइबल वेलफियर क इसके अंडर काम यह कि हम कर सके हमारी कंट्री के जिपन डिपन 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 ट्राइबल कम्निटी है उनको सोशली और एकोनॉमिकली डेवलप कर सके और क्या कर से कि सोधित उनके जो मार्केट का असेस्स पहुंचाएं यह काफी रोल प्ले करते हैं बोथ हम मार्केटिक अब देख सकते हैं इंडिया के वेडिये स्टेट में कौन को सी टेक्स्टाइल को सिया जाता है आप देख सकता है काशिद पुलकारी है। देखो हिमाचल में कुलू शोल्द होगी उत्राखंड में है पंचॉली उत्रप्रदेश में बनार से सारी चिकन कारी मेली लखनों में होती है राजस्तान में कोट्टा बंदन लहरिया मद्य प्रदेश में चंडेरी महिश्वाली बागपरिंट जोगने अभी पड़ाई है आ अभी सारे नम आप खुद पड़ सकते हो मैं अगें आपको बोलूगी कि इसका एक स्क्रीन शोट लो और इसको आप अपना पड़ो फाइं नेक्स्ट करते आगे कुछ और आर्ट फॉम्स थी तो न्यूज में कोलम ड्राइंग यह ट्रेडिशनल इंडियन आर्ट फॉर्म दो ट्राइंग है जो में लीड फलोर्स पर की जाते फ़र्श पर कि जाते हैं जोमेत्रिकल पैट्रण में यह हम इसले करते हैं ताकि हम अपने घर में हेल्थ और प्रोस्पारिटी को इन्वाइट करें इनके रो मेटीर्स होते हैं वह मेली राइस फ्लोर हो गया ठीक है चावल का आटा हो गया पल्स होगी या लीव्स होगी इसके अदर कुछ मोतिफ्स भी होते हैं जैसे लॉटर्स फिश वर्ट्स मतलब ग्रोंस में वह कुछ न कुछ डिपिक्ट करते हैं उसका डिफरेंट डिफरेंट मेंनिंग होते हैं तो अगर हम लोट्स फिश बर्ट्स यह डिजाइन करें तो इसका मतलब यह डिफ्लेक्ट करें धैट एट एनिमल और मैन एह दोनों एक तरफ से युनाइट हैं जो यह ब यहां जाता हैं यह बनाते हैं फिस अभी ऑगवान की इमेज़ नहीं बनाते हैं कि अब ऐमेजी बनाए जाते हैं सामे किया डेली राइफ में हमनें लोग कर रहे हैं उन सब को ऑने इसमें हुमनइ हों क्या करते हैं सटिंग कर रहे या हुझ वैज करों सब्सक्राइब हार्वेस्ट कर रहे हैं वर्ली पैंटिंग में सीरीज ओव डॉट्स एंड डैशिस आपको दिखेंगे आप देख सकते हो ठीक है बुमें को में लिए इंगेज किया जाता है इन इन प्रियेशन ऑफ दीस पैंटिंग फाइन नेक्स्ट है मधुबानी बिंटिंग कहां पर को यूज करके बनाया जाता है जो यह कलर्स पिस्पेशली आर्टिस के द्वारा ही प्रिपेर के जाते हैं इसमें थीम्स हम क्या क्या होते हैं हिंदू डिटी होगी कोट सीन्स वेडिंग सीन सोशल हैपनिंग इसके लावा जो फ्लोरल एनिमल बर्ल्ड मॉतिव इसमें यू करते हैं इस बेसिकली हीुज कनवास होता है जिस एक मैटल रोड विद कलरफुल पेंट होता है रोगान एक टेकनीक होती है कि हम किसी फैब्रिक को पेंट कर रहे हैं जिसमें हम कुछ थिक ब्राइट कलरड पेंट लाइक सबस्टांस यूज करते हैं विदा कास्टर सीड़ रोगन एक मेरर आट होती है मतलब कि पेंट होता है और वो किसी और क्लोथ पे इजरी ट्रांसफर किया जा सकता है अरुनाचल प्रदेश की मोनपा हैंड मेड पेपर अभी के जो खादियन विलेज इंडस्री कमिशन है उन्होंने मोनपा हैंड मेंड पेपर मेंकिंग यून लोकल लेंगविच में और यह वहां कि जो मोनपा ट्राइब रहती है उनके कल्चर को क्या करते है डिपिक्ट करते है यह पेपर माना जाते है थाजार साल पुराना है और इसका काफी रिलीजिस सिक्निफिकेंस है इस यह पेपर यूज किया जाता था उस वकद बुद्धि जपान वहां पर कोई भी पेपर मेकिंग इंडस्टी है वह उस समय एकसिस्ट नहीं करती थी इसके लिए बज़े लोकल इंडस्टी वह ग्रेजुली डिक्लाइन हो रही थी और जो हैंड मेंड इंडस्टी है वह टेक ओवर हो गई थी बाइदा चाइनेज पेपर जो मोन पा ह किसकी केरला की फाइन तो कई आपको सबसे पहले यही पता होना जी पुलिकाली होता है कि एक आर्ट फो में किस स्टेट की केरला की होनी जी इसमें जो पर्फॉमेंस होते हैं वह अपने आपको टाइगर्स की तरह पेंट करते हैं या फिर हंटर्स की तरह पेंट करते हैं ब फ़ाइब दोका टेकुरेटिव पिसे वेस्ट पेंगोल अभी किया जो धोका आटफेक्ट्स हैं वह कुछ मैटल फिग्रेंस होती हैं जिनको फैशन किया जाते हैं फोम ब्रोंज एंड को पर बेस्ट एलोई उजिंग लोस्ट वेक्स केस्टिंग यह जो नेम है धोका आटफ है वो डांसिंग गर्ल ओफ मोहिंजा दो ठीक है यह का आपने पड़ाब यूगा फाइन अजिवलों हम अपना थर्ड चेप्टर करतें डांस एंड म्यूजिक अगें वेरी इंपोर्टेंट चेप्र इंक्लूजन ओफ इंडिजीनियर स्पोर्ट्स इन खेलो इंडिया यू सब मार्शिल आठ्स हैं अभी हम पढ़ते हैं कौन कौन सी जो यह गेम है कौन कौन सी स्टेट से बिलूंग करते हैं यह भी हम सब पढ़ेंगे हम जब यह देख रहेता है जो खेलो इंडिया यंग जो यूथ गेम है वह हमारे नैशनल प्रोग्राम for development of sports इसी का एक पार्ट मतलब कि हम चाहते हैं कि हम इपने sports को और डेवलप कर सेके इंडिया के जो नैशनल sports इनको डेवलप कर सके तो यह उसी का पार्ट है जिसको एप्रूफ किया गया था union cabinet के द्वारा 2017 में खेलो इंडिया प्रोग्राम को इंट्रोडूस इसले किया गया था ताकि हम इंडिया को establish कर सके as a great sporting nation अब आप देख सकते हो कौन-कौन सी martial arts है हमारे इंडिया की तमिल लाडू में सिलंबामा एंड कुट्टु वराइस ही है ते को martial arts की बात कर रहे हैं मानिपुर्व की सरिच रखा है हिमाचल परदेश की ठोड़ा है बेंगोल की लठी खेला है महराष्ट का म सब्सक्राइब करेंगे और इसके बारे में अबेरनेस अस्वार्दानी खेल है यूगासना को फोर्म रिकोगनाइस किया as a competitive support इससे हम क्या कर सकते हैं नियू टेक्नोलोजिस और जो नियू स्ट्रेजिस हैं उनको हम यूज कर सकते हैं सो देर हम यूगा में डिसिप्लिन ल सब्सक्राइब करेंगे इसके क्या बेनिफिट्स हैं फिजिकल और मेंटल वेल बिइंग यह सब हम अवेरनेस फिलाएंगे यूगासना एक इंटीग्र और इंपोर्टेंट कंपोनेंट है किसका यूगा का इसके लाब कौन-कौन से इवेंट्स हैं इसमें वह हैं ट्रेडि के डिफरेंट टेक्निक्स होती है जैसे मेया पाटू जिसमें फिजिकली बोडी एक्सरसाइज होती है वदाय पाटू इसमें आप लड़ते हो स्रिक्स को यूज करके डंडे यूज करके वाल पैटू में आप स्योट्स तलवारी यूज करके लड़ते हो वेरूम करब एक स्टेट्म उफ मेडिसिन इसको पार्ट बना जा रहा है इसी करिकुलम का नेक्स एंडिशनल स्पोर्ट इंडिया का जिसमें जुमनास्ट है कि क्या करता है एरियल योगा परफॉर्म करता है आप देख सकते हैं पोल पे लटक के मतलब कि हवा में क्या कर रहा है कुछ पूल की सपोर्ट कर रहो यह हैंगिंग मला खंब वो गया या फिर रसी के सपोर्ट से कर रहो ठीक है जो मला खंब को औरीजिन है वह बारवी सांचिरू से हैं और यह मैंशन है मना सुलास में जो कि चालुक्या के दौरा क्लासिक लिखा हुआ था 1135 एडी में नेक्स गटका यह फाइटिंग का स्टाइल है विद फूटन स्टिक्स जिसमें आप देखो आप देख सकते हो अगर आप कभी मदब कि अगर आपने जैसे गुरु नानक जहनती होती है अगर आपने उनके कभी शोज देखे हूं तो आपको यह दिखा होगा ठीक है तो यह वूडन स्टिक आप ओव स्टिक्राइब भी बोलते हैं यह डेटिकेटिट इसोटे रहम क्या कर सके फाइट कर सेके स्किल से एंड वर्शिप से इसमें एक्स्टरनल वेपन्स को इंटिग्रेट करता जाता है जैसे स्टेट हो गया स्पेर डेगर एकसे रा विद इंटर्नल प्रेक्टिस ऑ अब हम अब करते हैं कुछ और इंपोर्टेंट न्यूस थी जरह हम दिखते हैं भवाई गुजरात यह फोर्म ऑफ ट्रेडिशनल स्टीट प्ले हैं मतलब कि जैसे स्टीट प्ले होते हैं उसी तरह का एक फूम है जो वेरियस विलिजिस में होते सुराष्ट और गुजरात क इसमें कुछ भाव से पर्फॉर्म करते हैं मतलब है इसका आपको पते हैं नवरात्री में घरबा खोला जाता है इसमें क्या अटे हैं घरबादीब होता हैया और यहां सी टरह सेंतल उर्णाट और वेलिजिकल पूराणा पर इसमें और यह इक शिकंगा करooth कर ना रर्णयाथ का कि जो किसे मित 실尔र स्टोरी से पुराना स्पे घमित्योजिकल जैसे माभारता रमायन स्टॉरीश के पुराना स्पए जैसे माहाभारता रमयान इन स्टोरिश में इन पर पिट्डर्स कहते हैं में इस परिजिनें टॉप्त अलेंग एम संट्टर्स का जैसे निए जाट्स सृूम डेलाउप जीप ओर मतलब प्रबूदा भारत जर्नल अभी के रिसेंट्री जो प्रबूदा भारत जर्नल है उसने अभी 125th सेंचरी सेलिब्रेट की है जो प्रबूदा भारत या फिर अफेकन इंडिया एक इंग्लिश मंथली जर्नल है किसका राम कृष्ण मिशन का प्रबूदा भारत चर्णल है जो किसमें है इंग्लिश लैंग्गुज में और मंथली पब्लिश होता है किसका रामक्रिश्न का निग्शन का इसको जर्नल को फाउंडर्ट किया गया था 1896 में किसके द्वारा पी आया स्वामी बिया राजाम अईयर जिजी नरसीमाचारिय एंड बीवी कमिश्वरा अईयर कहा पे मदरास में इनको फाउंडट किया गया था एड बिहस्ट ओफ स्वामी विकन यह लोंगेस्ट टर्निंग मंथली इंगलिश मेगिजीन है अपनी कंट्री मतला कि आप देख रहो कितने साल पुरानी है मतलब मेर अब आप देख सोकते हो तो 1896 से चल रही है तो बहुत साल पुरानी है और इस सबसे ज्यादा लोंगेस्ट तिलग सिस्टर निवेधिता श्री और बिंदो घोर सर्वेपाली राधा कृष्ण उन्होंने भी इस जनरल में लिखा था इसके लावा रामा कृष्ण मिशन के और भी कुछ पब्लिकेशन दे एक था उद भोधन बेंगॉली मंत्री जो स्वामी वेकनान जी के द्वारा ही इसके लवा वेधान तक केसरी यह भी कल्चर स्प्रिच्वल मैगजिन है इंग्रिश में जो 1914 में स्टार्ट की गई थी इसके लवा जो सिरी रामा कृष्ण वीजय में यह तमिल में हैं मंत्ली मैगजिन जो स्टार्ट की गई थी 1921 में अब आपको आपको पता ही हो का रा आपको क्रिश्ण ने एंबोडिट की थी ठीक है और हम जो इंडियन पीपल है उनके सोशल कंडिशन को इंप्रूफ करें यह फिलांट्रोफिक और वॉलंटर ओर्गनाइजिशन था मतलब कि इसको फॉर्मूरेट किसके तोरा किया था स्वामी बेकानन जी के तोरा ओर्गन स्वाइशन दिविनिटी ऑफ दा सौल एंड हार्मोनी ओफ दर रिलीजन तो इन तीन में आइडिया से बेस था नेक्स्ट है कुछ और इंपोर्टेंट न्यूस है जरा हम देख लेते हैं मॉंगोलियन कंजूर अभी के है जो मनें एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है जिसक प्रोजेक्ट के टेक्स्ट हैं जो कहां पर मॉंगोलियन बुधिस्ट के द्वारा मतलब की पढ़े जाते हैं या फिर उनको काफे ज़्यादा माना जाता है और वह जो मॉंगोलियन बुद्धिस्ट करते हैं अपने टेमपस में यह एक कल्चर ऐड़निटी है कि इनके स्ब्रेड कर सकें नेक्स्से टंगम यह और लेंगवेज जू बिलूंग करती है तो डिव्युन बुरूमन लेंगवेज समझ याँ पर मद्व दिपता और बुरूमान में मार के पास है उन फैमिले से बिलूंग करते उनके ओर लेंगवेज और इनको किसके द्वरा बोली यह दोरह चाहती है तंगम के दोरह जो कि अरुनाचरः प्रदेश में कम्नाटी रहती है यह critically endangered language है under the uasco World atlas of endangered language and danger language हमारी हम देखा जाएए इंडिया में 197 languages ऐसी हैं जो endangered होने वाली है मतलब की more than any other country in the world according to uasco any language जो 10,000 लोगों से कम के द्वारा बोली जाती है वो language endangered होती है critically endangered languages वो होती है जहाँ पे अब जो उनकी आगे generation आ रही है या वो अब नहीं बोल पा रही है इंडिया में 1971 census के बाद any language जो 10,000 लोगों के द्वारा बोली जा रही है उसको official list of languages में included नहीं किया गया is not included in the official list of languages इसके लावा क्या steps लिए गए है सोधित हम endangered languages इसको preserve कर सकें सबसे पहला है scheme for protection and preservation of endangered language second is government ने कुछ funds प्रोवाइट की गए है सोधित हम center set up कर सकें for endangered languages in nine central universities इसके लावा next है बक्षाली manuscript अभी किया है उसको Oxford University के दोरा identify किया गया है और यह बोला जा रहा है कि शायर zero सबसे पहले यहीं पे यूज किया गया and it is it is as the first recorded use of the mathematical symbol for the zero तो जो earliest recorded example है zero की कहां पे यूज किया गया था वो पहले मैना जाज़ा था 9th century inscription पे जो एक temple की वोल पे था इंडिया पे लेकिन अभी क्या है इसको माना जा रहा है जो बक्षाली मैनिस्क्रिप्ट पे जो ब्लाग डोट है अब उसी को सबसे ज़्यादा recorded माना जा रहे use of the mathematical symbol of the मतब कि सबसे पहले zero का इस्तेमाल कहां किया गया है पहले माना चाहरा था जो बक्षाली मैनिस्क्रिप्ट के जो एक जीरो वहां पे डोट बनी हुए उसको माना जा रहा है लेंग्वज अकेडमी कौन गाने आपको पता हो गया यह इंडो यूरोपें लेंग्वेज है स्पेशली गोवा की और यह वन ऑफदा अपनी शेडियूल लेंग्वेज भी है गोवा में बोली जाती है या फिर महाराष्ट करनाट को के लगए कोस्टल एस में भी बोली जा असामिस बेंगोली गुजराती हिंदी कंणर कश्मीरी मल्यालम मराथी उडिया पंजाबी संस्कृत सिंधी तमिल तेलगू उर्दू बोडो संतली मैथ्री और ओग्री फाइन तो इंडो यूरोपें लेंग्वेजिज के पास हाइस नंबर ओव स्पिकर्स हैं इंडिया में जो नियर बॉर्ट हमारी इंडियन प्पॉपलेशन के 73 परसें लोग के द्वारा बूला जाता है इसमें हमारी सभी नोर्थ और वेस्टर जो लेंग्वेजिज हैं वो सब बोल जाते हैं जैसे हिंदी हिंदी और इंडो यूरोपें लेंग्वेजिज बेंगोली मराथी नेंटेटिए करणे मोटिज है इसाफ्टि के अब यूर्द वेजिए अपने में अपने बट्रक्ति को हम देब्लाप कर सके और उर्दू लेंग्वेजिज हमारे ऐड च्यट्यूल में तो गाई आप में आपको पते होगा तो ठीक है आज के लिए हम इतना ही रखते हैं नेक्स्ट हम अपनी पर्टिकुलर वीडियो में अपना फिफ चप्टर स्टार्ट करें इनिशेटिव तो यूएस को अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना कोई आउटो कमेंट करना तब तक लिए बाबाई टटाव